आप सभी लोगों को पता है, हमारे गौरव नीलू सीएम साहब ने एक मीटिंग, एक नहीं दो डिटेल्ड मीटिंग करके जो एक Hyderabad सिटी में और आसपास के शहरों में जो ये एक ड्रग्स का जाल फैला हुआ है, जिसकी वजह से हमारे यूथ और कुछ सिटीज़न बहुत नुकसान उठा रहे हैं, एक पूरी की पूरी जनरेशन कई स्टेट्स में बर्बाद हो गई है। तो उस मकसद को मद्देनज़र रखते हुए जैसा सीएम साहब ने आदेश दिया, उसके बाद इमीडिएटली तेलंगाना पुलिस और ख़ास तौर से Hyderabad सिटी पुलिस उस पर एक्शन स्टार्ट किया गया। और ये मीटिंग के कुछ ही दिनों के बाद, कुछ ही हफ्तों के बाद, एक हफ्ता दस दिन के बाद में सीपी साहब ने एक नई विंग को कंस्टिट्यूट किया, H new Hyderabad narcotic enforcement wing. ये विंग एक डेडिकेटेड है, मिस्टर चक्रवर्ती डीसीपी साहब हैं, इनके साथ में एक डेडिकेटेड टीम रहती है जो इसके बारे में जानकारी रखते हैं और continuous 24 hours drug peddler, drug consumer, drug का नेटवर्क के बारे में जानकारी हासिल करके लोकल पुलिस की मदद से उसके पीछे जाके पूरा नेटवर्क को समझते हुए और पूरे नेटवर्क को अनर्थ करने का कोशिश करते हैं, क्योंकि ये एक अहम कोशिश है कि Hyderabad को पूरी तरीके से ड्रग फ्री, नशा मुक्त Hyderabad, जैसा कि ऑनरेबल सीएम साहब ने डायरेक्शन दी थी, किया जा सके। उसमें कंटिन्यूसली एच न्यू प्रयास कर रही है। उसके तहत एक दो इंपॉर्टेंट केस पिछले दिनों, पिछले दिन में, कल और आज में, कल शाम से आज तक एच न्यू ने डिटेक्ट किए हैं। उसमें से जो पहला केस है उसमें एक प्रेम उपाध्याय लोकल है, शिवम रोड का रहने वाला। ये एक कंटिन्यूस गोवा ट्रिप जाता था, वहाँ पर एक लक्ष्मीपति के संपर्क में आया। लक्ष्मीपति के संपर्क में आने के बाद जो प्रोसेस्ड ड्रग्स हैं, जिनकी थोड़ी सी एक सेलेक्ट मार्केट में बहुत डिमांड है, एलएसडी, एक्सटेसी पिल्स और हैश ऑयल, ये बहुत कंसंट्रेटेड फॉर्म ऑफ ड्रग्स हैं। तो इन सब का उसने गोवा से लाना और बाकी जगहों से भी सोर्स करना और कंज्यूमर्स को और बाकी के सब डीलर्स को सप्लाई करना शुरू किया। ये बहुत बड़ा नेटवर्क तैयार कर लिया। इस नेटवर्क पर कंटिन्यूस काम करके एच न्यू और उनकी टीम ने इस प्रेम उपाध्याय को अरेस्ट किया। उसके पास से six L S D blots, ten pills, hundred grams of hashish oil और सेलफोन बरामद किए गए। उसी के नेटवर्क के चलते तीन drug consumer Ramakrishna, Nikhil Joshua and Jeevan Reddy को भी अरेस्ट किया गया। यहाँ पे ये बात मैं साफ कर देना चाहूँगा कि ये कोई ऑकेजनल या फर्स्ट टाइम कंज्यूमर नहीं थे, ये रेगुलर कंज्यूमर थे। न सिर्फ ये खुद ड्रग एडिक्ट हो चुके थे, बल्कि अपने साथियों को, अपने जानने वालों एक दो लोगों को भी इंट्रोड्यूस करा के इस जाल में उन्होंने फंसाने का कोशिश की थी। तो इस तरीके के लोगों को अगर कंट्रोल नहीं किया जाएगा, कानून के हिसाब से उनके खिलाफ एक्शन नहीं लिया जाएगा, तो ये वो ये जो ड्रग्स का जहर है वो समाज में फैल, फैलने की आशंका है। इसके तहत इन तीनों लोगों को भी अरेस्ट किया गया। ये लगभग एक पूरा नेटवर्क बना चुके थे। इसका नेटवर्क का सरगना जो अभी तक हमारी नॉलेज के हिसाब से लक्ष्मीपति है, जिसकी तलाश जारी है, जिसके बारे में क्लूज हैं और बहुत जल्दी उसे H-New पकड़ेगी ऐसी हम लोग सब उम्मीद कर रहे हैं। और फिलहाल ये और इनके एक तीन कंज्यूमर्स हमको मिले हैं, बाकी का भी नेटवर्क जल्दी ही अनर्थ किया जाएगा।